तो अब भाई साहब देखो ऐसा है कि फाइनली आज हम दोबारा से बात करने जा रहे हैं अपने next evo vault event के ऊपर, क्योंकि ऐसा है कि हमें इसके बगैर शांति नहीं मिलेगा। देखो इसके लिए मैं तुम्हें जोर जबरदस्ती बताऊंगा कि एक्चुअल में कौन कौन से गन स्किन हमें नेक्स्ट में ईवो वॉल्ट के अंदर देखने को मिलेंगे, जिसके लिए तुम सवाल कर रहे हो, अपने दिमाग में सवाल को जमा करके रखी हो। Evolution M10 2.0, old Evo M10, Evo M1887 and अपना MP40 2.0, इन चारों में कौन से गन स्किन को नेक्स्ट में अपने ईवो वॉल्ट के अंदर दिए जाएंगे। अब देखो और ऐसा बहुत सारे भाई लोगों के confirm date भी नहीं पता है, तो आज मैं वो भी बताऊंगा इस वीडियो के अंदर नेक्स्ट ईवो वॉल्ट का। इसी के साथ साथ गाइस आज हम बात करने वाले हैं आने वाले अपने गेम के अंदर अपकमिंग दो न्यू रिंग इवेंट के बारे में। आप लोग को ब्लू लॉक कोलैबोरेशन इवेंट के थीम पे मैं दो न्यू रिंग इवेंट दिखाऊंगा, जिसका confirm date के साथ सारे रिवॉर्ड्स भी कंफर्म हो चुका है, सब कुछ दिखा दूंगा। बात कर लेंगे आफ्टर अपडेट अपने गेम के अंदर होने वाले कुछ ऐसे न्यू चेंजेस के बारे में जिनको सुनकर आपको मजा आ जाएगा। बात कर लेंगे आज के इस वीडियो के अंदर आने वाले गेम के अंदर कुछ और भी न्यू इवेंट्स के बारे में, जहां पर तुम्हें फेडेड व्हील इवेंट मतलब बहुत सारे देखने को मिलेंगे। यार मैं इंट्रो में सब कुछ कवर नहीं कर पा रहा हूं, इसलिए वीडियो को शुरू करता हूं ताकि आप लोग जल्दी से वीडियो को देखो एंड सारे अपडेट्स आपको समझ में आ जाए। आओ गाइस बात करते हैं सबसे पहले अपने आने वाले गेम के अंदर आफ्टर अपडेट कुछ न्यू चेंजेस के बारे में। देखो यार जिप लाइन का जो तरीका है ये गेम के अंदर बहुत टाइम से चला आ रहा है, 4-5 साल से गेम के अंदर ये जिप लाइन बिल्कुल सेम चीज में चला आ रहा है। अगर गलती से किसी ने जिप लाइन पर चढ़ गया तो भाई एनिमीज मार रहा है तो सर वो मार खा ही सकते हैं, क्योंकि नीचे तुम कूद नहीं सकते। अगर कूद जाओगे एक्स्ट्रा तुम्हारा HP जाएगा और तुम ऐसे ही मर जाओगे। तो हम दुआ यही करते कि बस एनिमीज का गोली हमें ना लगे, जल्दी से जल्दी हम उस पर चले जाए जिप लाइन को यूज करके। लेकिन आफ्टर अपडेट इसके अंदर थोड़ा सा कुछ चेंजेस किया जा रहा है और ये चेंजेस इतना बड़ा हो जाएगा कि किसी को ये बढ़िया लग सकता है तो किसी को नहीं। खैर आप लोग यहाँ पर रिव्यू देख सकते हो। आगे सब लोग जब जिप लाइन यूज करके आप लोग हाथ को यूज नहीं कर पाओगे, मतलब आपका जो हाथ है वो बिल्कुल खुला ही रहेगा, आप लोग ऊपर से फायरिंग भी कर सकते हो जिप लाइन को यूज करते करते। एंड दूसरी बात यह है कि जिप लाइन जिस तरीके से आप लोग यूज करोगे एक इलेक्ट्रिक इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा जो कि आपके कंधे पर लगा रहेगा और आपका जो कंधा है वो जिप लाइन के साथ जुड़ के एकदम आप लोग जिप लाइन को पारा पार कर पाओगे। और इस वक्त आप लोग फायरिंग भी कर सकते हो, बंदे को लिटरली मार भी सकते हो। तो आगे से अब ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा जो जिप लाइन पे चढ़ के बंदे मार देते थे, मतलब जिप लाइन पे चढ़ने के बाद, तो अभी से तुम बंदे को भी मार सकते हो, फिर जिप लाइन तुम बड़े आराम से यूज कर पाओगे। अब हो सकता है इससे कुछ प्लेयर को मजा ना आए, क्योंकि देखो यार गेम पर कुछ ऐसा चीज होते हैं जिस पर हमें मरने पर भी मजा आता है, जैसे कि डेंजर जोन। अगर मरते बुरा लगता है लेकिन मजा आता है। अभी चला गया है इसलिए उसका एहसास हो रहा है। जो रेड ड्रम था उसको तोड़ के हम कितना बार नॉक हो चुके हैं, लेकिन मजा आता है भाई कसम से। और एनिमीज को भी मारते, इसलिए देखो जब बंदा मारता है तो भाई वो जो 2 से 3 सेकंड का वक्त होता है ना जब हम बंदे से बचते हैं, उसका यार जो फीलिंग है वो अलग लेवल का होता है, मतलब बहुत मजा आता है। तो खैर इसके बाद बात करते हैं आने वाले गेम में नेक्स्ट चेंजेस के बारे में। इसके बाद गाइस जो अपना अगला चेंजेस किया जाएगा वो एक्चुअल में अपने गेम के अंदर लूट को लेकर किया जाएगा। आप लोग सिंपल यहाँ पर देख पा रहे हो इस तरीके से गिफ्ट बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। इसको ओपन करते ही गाइस आपको यहाँ पर से बहुत सारा बढ़िया लूट देखने को मिल जाएगा।
और लूट मिलने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट यहाँ पर दिया जा रहा है, एक एनिमेशन के साथ, मतलब बॉक्स के अंदर से चीज़ें ऊपर उड़ जाएगा और फिर नीचे आ जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। तो भाई ऐसे एनिमेशन के साथ आपको यहाँ पर लूट देखने को मिल जाएंगे। अब देखो और इसके अंदर जो लूट आपको मिलेगा ना वो नॉर्मल नहीं होगा, मतलब गन स्किन जो तुम्हें मिलेगा वो लेवल 3 का चिप लगा हुआ देखने को मिलेगा, सुपर मेडिकेट देखने को मिलेगा, लेवल 3 का बैकपैक, इस तरीके से तुम्हें बढ़िया बढ़िया चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मुझे ड्रैगन अब वाई मिल गया, इस तरीके से तुम्हें बढ़िया लूट इसके अंदर से मिल जाएगा। एंड हाँ, ये गिफ्ट बॉक्स गाइस मैप में आप लोगों को बहुत सारे जगह पर देखने को मिलेगा, मतलब काफी सारे जगह पर इस वाले गिफ्ट बॉक्स को रखा जाएगा। तो इसमें से लूट आने का थोड़ा टाइमिंग लग जाएगा भाई, और इस चक्कर में बंदे ना मार दे कि लूट करूँ उसके पहले बंदे मारूं, बंदे तब तक हमें मार चुके होंगे, क्योंकि लूट आने के लिए थोड़ा टाइम हमें वेट करना पड़ेगा। तो मैं यही बोलूंगा बॉक्स को ओपन करके थोड़ा सा घर में बैठ जाना, फिर उसके बाद आके आराम से लूट कर लेना। क्या पता इसके लालच में एनिमी आए तो एनिमी को आप लोग जूम करके हेडशॉट वगैरह मार सकते हो। मस्त प्लान है एकदम। अब यहाँ पर गाइस अपना जो नेक्स्ट अपडेट है या फिर नेक्स्ट इवेंट है, एक्चुअली ये कुछ रिंग इवेंट है जो कि मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ। ब्लू लॉक कोलैबोरेशन स्पेशल इस रिंग इवेंट को अपने गेम के अंदर दिया जाएगा। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो एक ग्लूवल, एक इमोट और एक बंडल। एक्चुअल में ये रिंग इवेंट आपको 23 तारीख के दिन अपने गेम के अंदर देखने को मिल जाएगा, 23 नवंबर के दिन। गाइस इसके अंदर आपको एक कस्टमाइज बंडल देखने को मिलने वाले है व्हाइट कलर में, जो कि आपको नॉर्मली ब्लू देखने को मिलेगा बेसिक में, और कस्टमाइज में हम लोग को व्हाइट कलर में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद गाइस आपको और एक रिंग इवेंट अपने गेम के अंदर देखने को मिल जाएगा 29 नवंबर के दिन, जिसके अंदर आपको एक फार्मस का स्किन और एक इमोट एंड और एक बंडल यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बाकी आप लोग यहाँ पर इमोट देख पा रहे हो, ये वाला कैसा इमोट दिया जाएगा, मतलब दो इमोट डिजाइन किया जाएगा, डिजाइन किया नहीं जाएगा, दिया जाएगा बेसिकली, जिनमें एक इमोट तुम्हें 23 तारीख के दिन देखने को मिलेंगे और दूसरा इमोट आप लोगों को 29 तारीख के दिन देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर भी आपको कस्टमाइज बंडल देखने को मिलेंगे, जो कि बेसिक में आपको ब्लैक कलर में देखने को मिलेगा और कस्टमाइज में आप लोग को व्हाइट कलर में देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर गाइस मैंने उन सारे रिवॉर्ड्स का रिव्यू करा दिया है जो कि आपको अपकमिंग टाइम पे अपने गेम के अंदर देखने को मिलेंगे। मैंने दो दो इवेंट का डेट भी बता दिया है और रिव्यू भी करा दिया है। सो ये कुछ आइटम्स आपको आने वाले टाइम पे अपने गेम के अंदर देखने को मिल जाएगा। Blue lock collaboration event special और ब्लू लॉक कोलैबोरेशन इवेंट को इन दोनों इवेंट को देकर खत्म कर दिया जाएगा, because इसके बाद गेम में और भी इवेंट्स आएंगे, क्योंकि हमें आगे जाकर अपने गेम में कुछ और भी नया नया इवेंट्स वगैरह देखने को मिलेंगे, इसलिए करना वाले जल्द से जल्द अपने ब्लू लॉक कोलैबोरेशन इवेंट को खत्म कर देंगे। वैसे तो ब्लू लॉक कोलैबोरेशन इवेंट के बाद आपको जो free fire वर्ल्ड सीरीज का इवेंट देखने को मिलेंगे, फिर उसके पहले देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये उसके पहले आ रहा है कुछ फ्री का रिवॉर्ड्स, जिसका आपको मैं कल रिव्यू करा दूंगा। कुछ फ्री रिवॉर्ड्स आपको मिलेंगे। फिलहाल वीडियो में आगे बढ़ के हम बात करते हैं आने वाले अपने गेम के अंदर एक न्यू फेडेड व्हील इवेंट के बारे में। लेकिन सोच रहा हूँ मेरे दिमाग में और एक बढ़िया चेंजेस चल रहा है, पहले उस चेंजेस को कवर कर दूं जो कि अपडेट के बाद किया जाएगा, then मैं अपने फेडेड व्हील इवेंट के बारे में बात कर लूंगा। तो बेसिकली गाइस देखो एक्चुअल में सीन कुछ ऐसा है कि आपको अपने गेम के अंदर इस तरीके से एक नया सेटिंग देखने को मिलेंगे अपने कस्टम रूम के अंदर, जहां पर आप लोग को हेडशॉट ओनली कस्टम का एक नया सिस्टम देखने को मिल जाएगा। ऐसे बहुत सारे भाई लोग होते हैं जो कि अपने गेम में कस्टम रूम को यूज करते टाइम उनको ये दिक्कत आता है कि उनको गेम के अंदर बस अगर बॉडी शॉट मारते तो बंदे मर जाते हैं। और हम लोगों ने ऐसा रूम अभी खेलना शुरू किया है जहां पर हमें 1 वर्सेस 1 कस्टम खेलना होता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम साला ये है कि अगर हम 1 वर्सेस 1 कस्टम खेलते हैं सिर्फ हेडशॉट के लिए तो वहां पर बंदे बॉडी शॉट मार के मार देते हैं, लेकिन तुम आगे से कस्टम में ऐसा एक सेटिंग कर पाओगे हेडशॉट ओनली सेटिंग, जिसमें तुम अगर बॉडी शॉट बंदे को मारते हो ना कस्टम में, बंदे मरेगा ही नहीं। और अभी के टाइम पे ये क्राफ्टलैंड मोड के अंदर अवेलेबल है, तो सभी को पता ही है, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ बता नहीं रहा हूँ। बस ये जान लो कस्टम रूम के अंदर आगे से एक सेटिंग दे दिया जाएगा, जिसको ऑन करने पर तुम्हें बॉडी शॉट मारने पर बंदा नहीं मरेगा, डायरेक्टली हेडशॉट मारने पर ही बंदा मरेगा। इसको आगे से अपने कस्टम रूम के अंदर दे दिया जाएगा ताकि आपका कस्टम कार्ड बिल्कुल वेस्ट ना हो। और जो बंदे हेडशॉट हेडशॉट खेलते हैं उनको बस हेडशॉट का ही असली गेम प्ले में मजा आए, बॉडी शॉट ना लगे। तो खैर ये चेंजेस भी आपको अपने गेम के अंदर देखने को मिलेंगे, जो वाकई में मुझे बहुत बढ़िया लगा है। मतलब फिलहाल के जो न्यू न्यू प्लेयर आ रहे हैं उनके लिए बहुत बढ़िया होगा, जिनको बस वन शॉट वन शॉट खेलना होता है। फिलहाल वन शॉट बहुत पहले उठा था, लेकिन तब से चल रहा है, लेकिन बीच में सब कुछ बंद हो गया था। MP40 भी चलता है बढ़िया। तो बेसिकली गाइस यहाँ पर हम जो बात करने वाले अपने फेडेड रूल इवेंट के बारे में, आप लोग सिंपली यहाँ पर रिव्यू देख पा रहे हो। दो बंडल आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, दो कहना गलत हो जाएगा, एक ही बंडल आपको मिलेगा, जो कि आप लोग मेल बंडल फीमेल बंडल दोनों में एक साथ में यूज कर सकते हो। 26 नवंबर के दिन आपको ये फेडेड रूल का इवेंट अपने गेम के अंदर देखने को मिल जाएगा, साथ में लूट बॉक्स का स्किन दिया जाएगा। बट देखो और हाँ, जो ये जो लूट बॉक्स का स्किन आपको देखने को मिलेंगे ये कुछ ज्यादा ही बड़ा है, मतलब कुछ ज्यादा ही बड़ा लग रहा है लूट बॉक्स का स्किन देखने पर। तो भाई साहब जो भी हो बंडल और लूट बॉक्स को लेकर ये आप लोग को न्यू फेडेड रूल का इवेंट 26 तारीख के दिन अपने गेम के अंदर देखने को मिल जाएगा। जितने सारे भाई लोग चाहते हो इसके अंदर स्पिन वगैरह आप लोग मार के देख सकते हो। बाकी यार देखो बंडल आपको नॉर्मल मिलेगा। हाँ बस जिनको अपना ब्लू लॉक कोलैबोरेशन इवेंट का एक आइटम्स आपके पास रखना होता है, मतलब तुम सोच रहे हो कि कम से कम एक बंडल मेरे पास हो जो कि सस्ते में निकल जाए, तो फिर आप लोग इस वाले अपने फेडेड रूल इवेंट के अंदर स्पिन वगैरह मार सकते हो, आपको एक बंडल मिल जाएगा 1100 डायमंड के अंदर, जो कि आप लोग मेल फीमेल दोनों बंडल में यूज कर पाओगे। बाकी देखो रिंग इवेंट के अंदर जो बंडल आएंगे वो कुछ ज्यादा ही बेहतर होगा, कस्टमाइज बंडल होगा वो सब कुछ, एंड वो देखने पर कुछ ज्यादा ही बेहतर होने वाले, उसका हेयर स्टाइल कुछ भयंकर लग रहा है देखने पर। तो खैर भाई साहब सारा रिवॉर्ड्स का हमने रिव्यू यहाँ पर करा दिया है। अब इसके साथ वीडियो में आगे बढ़ते बात करते हैं ईवो वॉल्ट इवेंट के बारे में। तो दरअसल गाइस अगर हम बात करें अपने ईवो वॉल्ट इवेंट के बारे में, अब देखो और काफी सारे लोग यहाँ पर इस चीज के लिए वेट कर रहे थे कि हमें अपने ईवो वॉल्ट इवेंट के अंदर ओल्ड ईवो M10 देखने को मिल जाएगा या फिर इवोल्यूशन M10 2.0 देखने को मिल जाएगा। जी हाँ, तुम्हारा वेट बिल्कुल सही था, लेकिन जबकि ड्रैको AK आ गया था। अब देखो और ईवो वॉल्ट इवेंट का एक सिंपल फंडा यह है कि गरना वाले को एक ही बढ़िया गन स्किन देना होता है हर बार, मतलब एक बढ़िया गन स्किन देंगे जिसके लिए आप लोग ऑटोमेटिक स्पिन करोगे, तो अब दूसरा बढ़िया गन स्किन देना क्यों है। तो इसलिए करना वाले ने आप लोग को ड्रैको AK दिया था और इसलिए आप लोग को ओल्ड ईवो M10 या फिर और कुछ बढ़िया गन स्किन हमें देखने को नहीं मिला था। लेकिन जबकि इस बार हमें ड्रैको M10 देखने को नहीं मिला है, तो अगली बार हमें ड्रैको फिल्म M10 देखने को मिल जाएगा। देखो ड्रैको AK Draco M10 दोनों का नेम ऑलमोस्ट सेम ही है। तो खैर जो भी हो भाई साहब, ये जो आप लोग को M1014 gun skin आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, ओल्ड M10 and अपना कह सकते हो M10 2.0, इन दोनों में एक गन स्किन को आपको नेक्स्ट में अपने ईवो वॉल्ट के अंदर दे दिए जाएंगे। शायद से पॉसिबल चांस यही है कि इवोल्यूशन M10 2.0 आ जाए, क्योंकि ये बहुत पहले आया था, तो इसलिए इवोल्यूशन M10 2.0 आपको ईवो वॉल्ट के अंदर मिल सकता है। एंड इसके अलावा गाइस मैं यहाँ पर कुछ और गन स्किन का नेम आपको बता दूं जो कि आपको नेक्स्ट में ईवो वॉल्ट के अंदर देखने को मिल सकता है, जैसे कि इवोल्यूशन M1887 है, लेकिन अगर ईवो M10 आएगा तो इवोल्यूशन M1887 नहीं आएगा। इवोल्यूशन XM8 है वो आ सकता है, इवोल्यूशन थॉमसन है ये आपको देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ गन स्किन का नेम था जो कि हमने आपको बता दिया है। Evo M10, Evo M10 2.0, Evo Thompson and अपना ईवो XM8, इनमें से कुछ गन स्किन आपको देखने को मिल जाएगा। मैक्सिमम चांसेस है ये कि आपको नेक्स्ट में ईवो गन स्किन में अपना जो इवोल्यूशन M10 है उसी का एक स्किन देखने को मिल जाए।
तो खैर इसके साथ मैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करने वाले हैं कुछ कमेंट्स के रिप्लाई के बारे में। तो बात करते हैं फर्स्ट कमेंट के बारे में। बहुत सिंपल है कि I love you, तो लव you to brother, दिल से सभी को लव you एकदम। इसके बाद नेक्स्ट कमेंट, सनी भाई प्लीज पोकर MP40 का confirm date बताइए। देखो फिलहाल तो पोकर MP40 आएगा नहीं, इसलिए इसका confirm date कुछ निकला नहीं है, लेकिन अगर आफ्टर अपडेट इसको गेम में दिया जाएगा सो आपको मैं बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इसके बाद नेक्स्ट कमेंट पेश किया जाए। एक भाई ने यह पूछा है जो कि चैनल मेंबर पर भी है, तो thank you so much, hip hop and return कब आएगा? मतलब भाई को हिप हॉप बंडल रिटर्न चाहिए। तो यार हिप हॉप बंडल के रिगार्डिंग अभी फिलहाल कुछ भी अपडेट्स नहीं है और शायद आपको फिलहाल अपने गेम में हिप हॉप बंडल बैक देखने को नहीं मिलेगा, या अगर आगे चलकर कभी बैक आ सकता होगा फिर आपको मैं बता दूंगा, लेकिन फिलहाल तो ये बैक नहीं आएगा। नेक्स्ट कमेंट, तो एक भाई का कमेंट कुछ ऐसा है कि सनी भाई ये बताओ थ्रोड इमोट का रिटर्न आएगा, और भाई ईवो बंडल का जो न्यू एंट्री एनिमेशन आ रहा है, मेडिकेट इफेक्ट आ रहा है, जरा वो दिखाओ। बहुत जल्द मैं सबका रिव्यू करा दूंगा, न्यू इवोल्यूशन बंडल का पूरा रिव्यू एंड मेडिकेट इफेक्ट हर एक चीज का आपको रिव्यू करा दूंगा, टेंशन ना लो, बस 2-3 दिन के अंदर मैं सब कुछ रिव्यू करा दूंगा। एंड रहा बात थ्रोन इमोट का, फिलहाल अपडेट्स तो नहीं मिले हैं, लेकिन अगर आगे जाकर हमारे गेम में थ्रोन इमोट बैक आने के कुछ लीक्स वगैरह मिलेगा सो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं वो भी कवर अप कर दूंगा, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब कुछ मैं अपनी बातें कर लूँ तो पहला अर्ज है दोस्त के लिए कि तुम्हारे तारीफ में मैं क्या कहूँ मेरे दोस्त, कि तुम्हारे तारीफ में मैं क्या कहूँ मेरे दोस्त, तू साला मुर्गी चोर तारीफ के लायक ही नहीं है।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।
और भाई साहब देखो, मेरे ज़िंदगी में दुख अलग अलग तरीके से आते हैं। तुम्हारा एक दुख रहता है वो चला जाता है, फिर दुख खत्म, लेकिन मेरे अलग अलग तरीके से होता है। मतलब साला मैं तुम्हें कैसे बताऊं, चलो एक आईफोन की कहानी आपको बताते हैं ना, मैंने ना लिया हूं भाई कसम से, जस्ट मैं कहानी बता रहा हूं। देखो यार इसको मेरे साथ ही जोड़ के रखते हैं फिलहाल, दोस्त की कहानी है तो मैं अपने ऊपर जोड़ता हूँ, तो लिया मैंने नहीं है, दोस्त ने तो उसका कहानी जोड़ते हैं, लेकिन मेरे ऊपर। तो मैंने एक आईफोन लिया है। अब देखो यार आईफोन लेने के बाद एक सबसे तगड़ी चीज़ ये होता है कि तुम्हारा अंदर एक बहुत बढ़िया कॉन्फिडेंस आता है, मतलब तुम्हें अपने आप में एक प्रो लेवल फील होता है और ऐसा लगता है कि तुम समाज के मुख्य धारा से जुड़ चुके हो। अब दूसरी बात यह है कि देखो यार आईफोन लेने के लिए हमेशा किडनी बेचने की जरूरत नहीं पड़ता है, तुम अपना घर भी गिरवी रख सकते हो। हाँ ये भी चल जाता है, घर किस्तों पे चल रहा है लेकिन आईफोन कैश में लिया है। अब यार दोस्त को बिल्कुल निचली नजरों से देखने लग गया है, मतलब ऐसे कब तक चलेगा ऐसे कीड़े मकोड़ों की तरह, जिंदगी में कुछ कर, कुछ आगे बढ़ यार। और हद तो तब हो गया है जब दोस्त को कॉल करके ये कहता है कि देख यार मुझे एंड्रॉयड से फ़ोन मत कर, मतलब ये बढ़िया नहीं है, एंड्रॉयड से फ़ोन मत कर, तुम एक काम कर आईफोन से फ़ोन किया कर यार, एंड्रॉयड से मज़ा नहीं आ रहा है यार। साथ बिठा लिया, साथ में चाय वाय पी लिए, साथ में घूमने वूमने चला गया, बहुत है, अब एंड्रॉयड से फ़ोन मत कर। बट अब देखो यार खैर ये बात तुमने अपने मम्मी पापा के मुंह से बहुत बार सुने होंगे, मम्मी पापा ये कहते हैं कि यार देख तेरा सोच समझ कर खर्च किया कर वरना कल कैसे चलाएगा। लेकिन मेरी कल की चिंता कभी हुआ नहीं है, मेरे पास इतना पैसा है कि मैं कल का चल जाए, मेरा परसों का लेकर फट रहा है, परसों क्या करूंगा, क्योंकि उतना नहीं है ना मेरे पास, कल तक है, कल तक चल जाने वाला चीज़ है, लेकिन परसों का नहीं है भाई। तो खैर इस तरीके से बहुत सारे बातें तुमको रोज के इस वीडियो के अंदर पता चलेगा, तो बस वीडियो को सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को सब्सक्राइब तो होता नहीं है तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लाइक कर देना जरूर से, बाय।